नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। एरिक मेडहस नाम का लड़का जो बहुत ही कम उम्र में इस दुनिया से चला गया था और उसके जाने के बाद उसके माँ ने एक ऑटोमेटिक राइटर के मदद से अपने बेटे के आत्मा के साथ संपर्क किया और उसको बहुत सारी बातें उसने पूछी। आज के इस भाग में दोस्तों, एरिक के माँ ने उसको ये पूछा है कि क्या तुम आत्मलोक में टाइम ट्रैवल कर सकते हो क्या? अब टाइम ट्रैवल मतलब हमें जिस तरीके से टाइम ट्रैवल पता है, जैसे हमें लगता है कि हम वक्त को पीछे मतलब करेंगे और उसके बाद हमारा जो भविष्य है आने वाला वो पूरी तरीके से बदल जाएगा। यहाँ पर एरिक के जो माँ है उसने वैसे टाइम ट्रैवल नहीं पूछा है। उसने ये पूछा है कि जैसे अभी मैं समझो इकतीस साल का हूँ तो पच्चीस साल पहले मतलब उस तरीके से मैं जिस उम्र में था, तो ऐसे वक्त को क्या मैं फिर से आत्मलोक में ज़िंदा मतलब कर सकता हूँ क्या? उस परिस्थिति को मैं फिर से ज़िंदगी जी सकता हूँ क्या? उस पल का जो अनुभव है मैं फिर से ले सकता हूँ क्या? तो इस तरीके से एरिक के जो माँ है उसने उसको सवाल पूछे तो एरिक ने उसका बहुत ही अच्छे से जवाब दिया है। उसने ये कहा है कि ये जो बातें हैं आत्मलोक में बहुत ही अच्छे से संभव हो पाती है। समझो आत्मलोक में कोई मैं एक ज़िंदगी जी रहा हूँ और हाल ही में मेरे एक ज़िंदगी का कोई ऐसा भाग था कि जो मुझे बहुत ही अच्छे से याद रहा है, मुझे वो पल जो है वो बहुत ही अच्छा मतलब लग रहा है। समझो मैंने अपने दोस्तों के साथ कुछ कहीं पे मैं घूमने गया होगा या फिर मेरा कोई एकदम कोई करीबी इंसान हो तो उसके साथ थोड़ा सा मैंने उसका जो ज्ञान लिया उस इंसान से, तो वो मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा। या फिर हम परिवार के साथ बहुत ही खुशी के कभी-कभी पल हंसते खेलते हैं, तो वैसे जो पल है वो मेरे लिए समझो महत्वपूर्ण हो। तो ऐसे जो पल है आत्मा को अगर ये लगे कि उस पल में मैं फिर से चला जाऊँ और उस अनुभव को, उस खुशी को फिर से महसूस करूँ, तो ऐसा जो पल है वो बहुत ही अच्छे से भुगत सकती है, उसका कहीं ना कहीं वो अनुभव ले सकती है। एरिक ये कहता है दोस्तों कि आत्मलोक में जैसे हमने जो ग्रंथालय है उसके बात की थी कि आत्मलोक में ऐसी किताबें होती है जो हमारे जीवन से निगडित होती है, उससे कहीं ना कहीं हम बहुत कुछ सीख सकते हैं। उसमें हमारे मतलब जीवन में जो भी हमने जीवन जिए उसमें क्या अच्छा किया क्या बुरा किया, ये सारी चीज़ें लिखी होती है। तो वो भी पढ़ते समय वो जो सारी चीज़ें हैं, जैसे एक किताब में समझो मैंने जीवन में कुछ अच्छा कार्य किया था तो उसके बारे में बहुत ही अच्छे से उस पर लिखा गया है। तो ऐसे वक्त में अगर हम वो पढ़ने जाए दोस्तों, तो जो हमने अच्छा कार्य किया है वो हम मतलब अनुभव जो है वो हमारे सामने पूरी तरीके से ज़िंदा हो जाता है, हम उस अनुभव को बहुत ही अच्छे से जी पाते हैं। मतलब क्या दोस्तों कि कैसे कि हम कहीं ना कहीं एक पर्वत में समझो घूमने के लिए चले गए और वहाँ पर हमें बहुत ही अच्छा अनुभव हुआ और बाद में वो ज़िंदगी ख़त्म हो गई और वो हम आत्मलोक में समझो चले गए। तो अगर वो पर्वत के अनुभव को हम फिर से जीना चाहते हैं तो ऐसा जो पल है वो जब हमारे मतलब अपने आँखों के सामने लाएंगे या फिर उसमें कहीं ना कहीं हम खो जाएंगे, तब क्या होगा दोस्तों कि जैसे जिस वक्त हमने जो भी अनुभव लिया था उस समय में, तो वैसा ही अनुभव हम आत्मलोक में रह के बहुत ही अच्छे से ले सकते हैं। तो इस तरीके से इसी बात को उन्होंने टाइम ट्रेवल ऐसे कहा है। मतलब ये जो बात है कहीं ना कहीं हमें यही सिखाती है कि आत्मलोक में जो भी अच्छे पल है दोस्तों, वही हमेशा हमारे साथ रहेंगे। उस पल का हम फिर से अनुभव ले सकेंगे। हम हमारे अपनों के साथ बहुत ही खुशी से रह के वहाँ पर अपना जीवन का जो सफ़र है वह आगे बढ़ा पाएंगे। लेकिन इसके लिए पृथ्वी पर फिलहाल जो हमारा जीवन कर्तव्य है उसको हमें बहुत ही अच्छे से पूरा करना होगा। हो सकता है कि यहाँ पर दुख हो, लेकिन ये जो दुख है हमेशा ऐसे नहीं रहने वाला। आत्मलोक में हम हमारे अपनों के साथ बहुत ही खुशी से और बहुत ही समाधान से ज़रूर रहेंगे दोस्तों। तो दोस्तों, एरिक के माँ ने उसको और भी जो महत्वपूर्ण सवाल पूछे और एरिक ने उसका किस तरीके से जवाब दिया, इसको हम अगले भी भाग में देखेंगे दोस्तों। तो दोस्तों, हम अपने अगले वीडियो में मिलते हैं। आप अपना, अपने परिवार का ख्याल रखना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ज़िंदगी की रोशनी ये एक कंसल्टेंसी है जो ऐसे लोगों को मदद करने की कोशिश करती है जिन्होंने किसी अपने को खोया है या फिर जो लोग अपने जीवन में बहुत ही ज़्यादा दुखी है। जो लोग इस संस्था के साथ जुड़ते हैं उन्हें पास्ट लाइफ रिग्रेशन की ऑडियोज़ भेजी जाएगी, जिससे घर बैठे वह पास्ट लाइफ रिग्रेशन का अभ्यास कर सकते हैं और उन्हें पाँच मेडिटेशन ध्यान की भी ऑडियोज़ भेजी जाएगी और इसके साथ साथ उन्हें पीडीएफ किताबें भेजी जाएंगी जो हिंदी और अंग्रेज़ी में है, जो मोबाइल पर या फिर लैपटॉप पर आप उसे पढ़ सकते हैं और दस ऑडियो बुक्स भी आपको भेजी जाएंगी। तो दोस्तों, अगर आप इस संस्था के साथ जुड़ना चाहते हैं तो कृपया इस नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।